देश परदेश और संसकारधानी में बीते कुछ दिनों से कंजेक्टिवाइटिस वाइरस आखो की बिमारी लगातार फैल रही है हाला कि देखा जा रहा है यह बिमारी लाइलाज या घातक नहीं है किन्तो इस बिमारी में साफधानी बरतना बहुत जरूरी है वहीं दूसरी तरफ शाशकिय और आशाशकिय अस्पतालों में लगाता मरीजों की संख्या मिव्रदी देखी जा रही है इस संबन में नेतर विशिशग्य विने चतानी का क्याना है कि कंजेक्टिव आइटेस वाइरस बिमारी की मरीजों को अपने टौवल चश्मा और अन्य इस्तमाल की हुई वस्तू किसी अन्य वैक्ति को नहीं देना चाहिए क्योंकि यह वाइरस चल जाता है अथा इस से बचना चाहिए महीं शीग रही नेतर चिकितसक से उपचार करना चाहिए जबलपूर से न्यूसक्षिना इंकली वाजित खान की रपोर्ट सबसे पहला उपाय तो यह ले कि जिसको भी एक अंखों को या चेहरे को ना चुमें दूसरे व्यक्ति को के संपर्क में अगर आते हैं तो उन से हाथ ना मिलाए जिस व्यक्ति को अगर यह कंजंटिवाइटिस हो गया है उसका रुमाल, तकिया, नैपकें, चश्मा कोई और इस्तमाल न करें जिस व्यक्ति को यह हो रहा है वो अपने हाथों को बार-बार सेनिटाइज करें या फिर साबुन से धुए उसके घर के जो मेंबर्स हैं उनको इससे सबसे ज़ादा होने का डर है तो उनके लिए भी यह साबधानी बरतनी चाहिए कि वो लोग उस व्यक्ति के संपर्ग में अगर आते हैं तो अपने हाथों को बार-बार साबुन से धुएं या फिर सैनिटाइजर से साफ करें उस व्यक्ति के दोरा इस्तमाल की हुई चीज़ों को इस्तमाल न करें इसमें कोई दवाई ऐसी नहीं है जो इससे बचाए आपको बचने के लिए कोई दवाई नहीं है बचने के लिए साबधानी ही बरतना चाहिए और जिस व्यक्ति को यह होता है वो अपने मर्जी से या किसी नॉन मेडिकल परसन के बोलने पर वो दवाई इस्तमाल न करें उसकी प्रॉपर एक डॉक्टर को दिखाए और जो दवाईयां ज़रूरी है उसका नियमे खुरूप से इस्तमाल करते हैं यह एक तरह का इंफेक्शन है इंफेक्शन मतलब यह बैक्टीरियल इंफेक्शन है एक दो तर किसम के वाईरल इंफेक्शन है वाईरल इंफेक्शन है वाईरल इंफेक्शन में आँके लाल होना आँकों में गड़न होना और आँकों में पानी आना पाय जाता है बैक्टी इस खबर पर आपकी क्या रहा है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं तब तक के लिए धन्यवाद